दोस्तों, आप सामने देख रहे हैं एक पेशेंट हैं जिनके दोनों हाथों में खूब पसीना आ रहा है। ये एसी कमरा है, फिर भी इनके दोनों हाथों में आप देखिए पसीना आ रहा है। और आपको कपड़ा दिखाऊं, देखो ये ये देखो, अरे यार ये कहाँ से आ गया, ये देखिए, ये देखिए कप, ये गीला हो जा रहा सारा, ये सारा ये पसीना आ रहा है। जब इसी ठीक ऊपर जाओ, यहाँ जाओ, ऊपर करो, ऊपर करो, ऊपर करो, यहाँ कोई पसीना नहीं है। सिर्फ तलवा देखो, तलवा, ये तलवा भी काफ़ी गीला रहता है, पसीना तलवा में आता है, यहाँ भी आता है।
हाँ सर, दोनों जगह।
इस कंडीशन को बोलते हैं palmo plantar hyperhidrosis. इसमें क्या होता है, पाम मीन्स हमारा ये पंजा, प्लांटर मीन्स तलवे, hyper means extra, excess, hydrosis means पसीना। तो इस बीमारी के अंदर, ये बीमारी सौ में पाँच लोगों को होती है, इनके अंदर पाम के अंदर एंड तलवे के अंदर पसीना के gland, sweat gland over active होती हैं, जिससे पसीना खूब आता है। ये थायराइड एक्सेस की वजह से नहीं है, ये बनावट है जो बचपन से आता है। तो आपको ये पसीना कब से आ रहा है?
बचपन से।
पसीना बचपन से आता है, ये किसी बीमारी का लक्षण नहीं है। आपके इस हाथ के और तलवे की स्वेट ग्लैंड ओवर एक्टिव है। ये ठीक कैसे होगा? तो पहले जान लीजिए कि ये कोई हाइपर थायराइड यानी थायराइड ग्लैंड ज़्यादा लक्षण नहीं है, ये आपके स्वेट ग्लैंड ओवर एक्टिविटी के लक्षण हैं। कभी कभी ये खानदानी होती है, कभी बिना खानदानी भी हो सकती है। इसको ट्रीटमेंट दो तरह का होता है। पहले इसका इलाज करते हैं, स्किन डॉक्टर करते हैं या एक प्लास्टिक सर्जन इसको कॉस्मेटिक सर्जरी करते हैं। टेम्परेरी में क्या होता है कि क्रीम आती है ऑल ड्राई, एक क्रीम आती है ऑल ड्राई क्रीम आती है, उसके अंदर जो सॉल्ट होता है उसको क्रीम को लेकर के हाथ को आप मालिश करना होता है ऐसे। जब एक दो मिनट मालिश करके छोड़ देते हो तो वो उसका जो सॉल्ट है, केमिकल है, इस स्वेट ग्लैंड को बनना रोक देता है। तो बारह घंटे के लिए पसीना नहीं आएगा, क्योंकि जब पसीना आएगा तो जो स्टूडेंट हैं उनको लिखने में दिक्कत आएगी, कागज़ गीला हो जाएगा, किसी दोस्त हाथ मिलाओ तो बोला तो बड़ा पसीना, क्या बात, तो बड़ा टेंस है क्या, लोग सोचे बच्चा टेंस है ये, तो टेंस की निशानी नहीं है, ये स्वेट ग्लैंड ओवर एक्टिव है। तो इस तरह से आप ऑल ड्राई क्रीम लगाकर अपना टेम्परेरी काम चला सकते हैं। परमानेंट ट्रीटमेंट करने के लिए इसको प्लास्टिक सर्जन या कॉस्मेटिक सर्जन, इसको एक आयनटोफोरेसिस प्रोसीजर होता है, उसमें इस पंजे के अंदर एक मशीन चला करके स्वेट ग्लैंड को डीएक्टिवेट किया जाता है, उसको उसके एक्टिविटी डाउन किया जाता है। या कभी बॉटुलिनम इंजेक्शन करके भी स्वेट ग्लैंड को वीक करके उसकी एक्टिविटी डाउन किया जाता है। तो परमानेंट इलाज उस ट्रीटमेंट होगा, टेम्प्रेरी इलाज होगा, आपको ऑल ड्राई क्रीम लगा कर आप टेम्प्रेरी काम चला सकते हैं। तो ये पाम स्वेट सोल के अंदर एक्स्ट्रा एक्स्ट्रा पसीना जो है ये कोई सिस्टमिक बीमारी नहीं है, local sweat gland over activity है। तो I hope इस वीडियो से आपको नॉलेज मिला इसके बारे में। इसके लिए आप किसी अच्छे स्किन डॉक्टर्स को दिखा सकते हैं। I hope समझ आए। थायराइड क्वेश्चन नहीं है।